इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर या अन्य स्थितियों के कारण होने वाली तंत्रिका उक्षती यानी की, neuropathic दर्ड के कारण होने वाले दर्ड से राहत देने के लिए किया जाता है। इसे fibromyalgia वाले लोगों में manspatio के व्यापक दर्ड और कठोरता का इलाज करने के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है। प्रेगास्टार OD 75 टेबलेट एसार एंटी एपिलेप्टिक नामक दवाओं के वर्ग से संबंधित है और इसका इस्तिमाल अन्य दवाओं के साथ मिलाकर दौरों यानि की फिट के इलाज में किया जाता है। इस इस दवा को लेना महत्वपूर्ण है। सटीक डोज और इलाज का समय आपकी कंडीशन और इलाज के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगा। आपका डौक्टर शायद इस दवा को कम खुराक पर शुरू करेगा और धीरे-धीरे इसे बढ़ाएगा। दवा के अ ठोड़े अन्यथा आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। आमतोर पर इस दवा के साइड इफेक्ट हलके होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। सबसे सामान्य उनींदापन या चक्कर आना, मूह सूखना, धुंदली नजर, वजन बढ़ना, इडिमा, यानि की बरने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या गर्भ धारन करने की योजना बना रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। गाड़ी चलाते स समय सावधानी रखें क्यूंकि इसके नींद आना, चक्कर आना और नजर धुंध लाने जैसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। आपको इस दवा के साथ शराब पीने से बचना चाहिए, क्यूंकि इससे अधिक नींद आना और चक्कर आना हो सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल झाल झाल